हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे J I B versus F T full stats plus info, यानी कि jinnah brescia versus fresh tropical के बीच जो ECS MILAN T10 का मैच नंबर सोलह खेला जाना, यह मैच छब्बीस अप्रैल को दोपहर एक बजे से स्टार्ट हो जाएगी। सॉरी, ये ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन अप्रैल को दोपहर एक बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू सेम है, आर्टिफिशियल पिच है, फोकस जो करने player stats पे करने है, एवरेज स्कोर एट्टी फाइव के आसपास दिख जाएगी। जो जरूरी रहेगा वो रहेगा last time update final team. इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आपको लिंक से आना है, विदाउट लिंक के आते हैं, हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। बाकी आप हमारे कल के दिन का विनिंग देख सकते हैं। कल की मेरी जो रैंक थी वो मिनी जीएल में आप देखेंगे तो नंबर चार सात पे थी, बस एक प्लेयर मिस था। बाकी और भी हमारे मेंबर ने अच्छा विन किया है, आप वो भी देख सकते हैं। यहाँ पे अपने मेंबर ने भी अच्छा यहाँ पे विन किया है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसलिए आपको टेलीग्राम में आप वीडियो को पूरा वॉच करना है तो आपको चीज़ें अच्छी तरीके से जो है सब कुछ समझ में आ जाएगी। यही हमारा टेलीग्राम है, आप हमारे टेलीग्राम से बिल्कुल जुड़ जाएंगे। इससे आपको जो है बहुत सारी चीज़ें हेल्प मिलेगी, क्योंकि लास्ट टाइम मैं ऑडियो भी देता हूँ, आप ऑडियो के थ्रू भी आपको बहुत सारी हेल्प होगी। बाकी वीडियो भी आपको पूरा देखना है, क्योंकि ये जो विनिंग आई है ये सारे वीडियो के थ्रू आई है, ना कि कोई मैं प्राइम देता हूँ। और प्राइम के लिए आप हमारा मैसेज अगर कर भी रहे हैं तो बिल्कुल ना करें। मैं यही कहूँगा कि आप अब वीडियो देखें और चीज़ें अच्छी से करें। तो ये अपनी कल की जो है अपने मेंबर्स की विनिंग थी, देखेंगे तो बहुत सारे मैचेस में बहुत सारे मेंबर्स ने अच्छा रैंक लाया है। तो ये काम आप भी कर सकते हैं और आप जो है अपनी खुद से टीम क्रिएट कर सकते हैं। किसी को आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप वीडियो पूरी देखते हैं तो। आगे देखिए, jinnah brescia की टीम जो है दो मैचेस खेल चुकी है। एक मैचेस इस सीरीज में दो मैचेस खेल चुकी है। एक मैच जो है पहला मैच जीती है, सेकंड मैच हारी है। इनके तरफ से शहबाज मसूद जो कि ओपन आए थे, दोनों मैच में ठीक ठाक खेले हैं, ट्राई कर सकते हैं। ओपनिंग आ रहा है, जीएल की अच्छी पिक रहेगी। दोनों मैच में ठीक ही खेले बट परी बड़ी पारी नहीं खेले। असद तनवीर जो कि एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, अच्छे खिलाड़ी है, बिल्कुल आपको टीम में लेने चाहिए। आप शहबाज मसूद को लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं। विकेट कीपर मिर्जा उमेर जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए क्योंकि विकेट कीपिंग कर रहे हैं, एडवांटेज रहेगा। वसीम अहमद देखिए पहले मैच में नंबर छः पे आके छः रन बनाए प्लस दो ओवर की गेंदबाजी उन्नीस रन विकेट ले गए। दूसरा और नौवां ओवर डाले, दोनों मैच में दूसरा और नौवां ओवर डाले, तो डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। एक सीबीसी के भी अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। इस मैच में नंबर चार पे आके उन्नीस रन ग्यारह गेंदों में प्लस दो ओवर की गेंदबाजी सोलह रन एक विकेट। बाकी शहजाद महमूद है, नंबर चार और पाँच पे आए हैं, एक और छः बनाए हैं, उतना कुछ खास नहीं किए हैं। बाकी ये शहजाद महमूद जो है थोड़ी सी गेंदबाजी भी कर लेते हैं, बट अभी तक गेंदबाजी नहीं किए हैं, तो बहुत ही कम गेंदबाजी करते हैं और इनकी जो है बॉलिंग उतनी अच्छी भी नहीं है। बाकी मोहम्मद रिजवान है, नंबर पाँच और छः पे दो और जीरो किए हैं। गुलाम फरीद नंबर सात पे आए हैं दोनों मैचेस में और दो और तेरह रन बनाए हैं और दो दो ओवर की गेंदबाजी की है। डेथ में गेंदबाजी ये भी कर लेते हैं, बल्लेबाजी भी करना जानते हैं, तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। रुखसार अहमद अभी तक जो है एक विकेट ही लिए हैं, बट मैं आपको बता दूं ये प्लेयर जब भी विकेट लेते हैं चार पाँच विकेट लेके जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा इनका। और रिसेंट टाइम में भी टी ट्वेंटी के अंदर इन्होंने चार विकेट या पाँच विकेट कुछ इस प्रकार से निकाल के आए हैं। तो रुखसार अहमद इंपॉर्टेंट रहेंगे, जीएल की एक सीबीसी रहेंगे, लोग इनको नहीं ले रहे हैं बट आप इनके जीएल में ट्राई कर सकते हैं। हसन अली जो कि पावर प्ले के अंदर बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं, जब भी लेंगे दो विकेट से दो तीन विकेट लेके जा सकते हैं, टॉप ऑर्डर को बिल्कुल ये ध्वस्त कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं, ईसीएल जैसे टूर्नामेंट में खेल चुके हैं, इनको भी लोग इग्नोर कर रहे हैं बट आप इनको बिल्कुल ट्राई करेंगे, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है। सुखविंदर सिंह मिडिल ओवर में गेंदबाजी करते हैं, पाँचवा सातवां ओवर दो दो ओवर की गेंदबाजी की है, दोनों मैचेस में तीन विकेट लेके गए। मिर्जा फरहान खेलते भी तो ज़्यादा ध्यान देना नहीं है। अब आप यहाँ से jinnah brescia के फुल स्टेट देख सकते हैं। इनके अलावा जो पहले इनके जो मैंने रिसेंट फॉर्म ऐड नहीं किए थे, अब वो यहाँ पे ऐड है। आप रिसेंट फॉर्म बिल्कुल रीड कर सकते हैं, जिस भी प्लेयर का दे आप देखना चाहते हैं देख सकते हैं। फ़हीम नज़ीर अगर खेलते हैं तो डायरेक्टली आपके टीम में होने चाहिए। शाहरुख नवाज अगर खेलते हैं तो ये भी डायरेक्टली ओपन करते हुए नज़र आ सकते हैं, बहुत ही शानदार प्लेयर्स है, ध्यान रखिएगा। बाकी मिर्ज़ा उमर के रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो चौवालीस तैंतीस गेंदों में छः बारह गेंदों में करके आ रहे हैं। शहजाद मोहम्मद का जो है क्लब टी ट्वेंटी के मैचेस देख सकते हैं, यहाँ पे एक ओवर की गेंदबाजी किए थे। नंबर चार पे आके सैंतीस बनाए थे बीस गेंदों में, तो हार्ड हिटर बल्लेबाज है, नंबर चार पे बल्लेबाजी टी टेन के अंदर भी कर रहे हैं। हसनत अहमद विकेट कीपर बल्लेबाज है, अगर खेलते हैं तो ध्यान दे सकते हैं, मिडिल ऑर्डर में आके बल्लेबाजी कर सकते हैं। रिजवान तनवीर जो कि बैटिंग सेक्शन में खेलते हैं तो ध्यान रखिएगा, पहले बल्लेबाजी आए तो रिजवान तनवीर को आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी वसीम के आप रिसेंट टाइम के दो मैचेस के आप देख सकते हैं टी ट्वेंटी के। बाकी रिजवान उज जमान का भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, उतना कुछ खास किए नहीं हैं। मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद मोहिर रिजवान जो कि नंबर पाँच पे आए हैं, सोलह छब्बीस किए थे रिसेंट टाइम में टी ट्वेंटी के अंदर। गुलाम फरीद तीन विकेट निकाल के आए थे। बाकी रुखसार अहमद है, रुखसार अहमद देखिए रिसेंट टाइम में भी चार विकेट निकाल के आ रहे हैं, इस मैच में एक मेडन दो विकेट। तो अभी तक टी टेन में उतना अच्छा नहीं गया बट रुखसार अहमद अच्छा कर सकते हैं। बाकी हसन अली है, एक विकेट और विकेट लेस गए हैं, थोड़ा सा फॉर्म ख़राब रहा है गेंदबाजी से, बट खिलाड़ी कभी भी कम कर सकता है और आपके लिए अच्छा विन करवा सकता है। सुखविंदर सिंह दो विकेट लिए हैं। सलमान अली खेलते भी है तो मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा, अगर खेलते हैं तो जीएल में ही ट्राई कर सकते हैं क्योंकि इकोनॉमी इनकी हाई रहती है, तेरह मैचेस में तेरह विकेट निकाले। फैसल शब्बीर अगर खेलते हैं तो ध्यान दीजिएगा। बाकी हमजा इश्तियाक उतना कुछ खास नहीं है, एवरेज से ही रिकॉर्ड है। जसविंदर उतनी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। मिर्ज़ा फरहान रिसेंट टाइम में क्लब टी ट्वेंटी के अंदर एक मैचेस खेले थे जहाँ पे फील्डिंग करते हुए ही नजर आए हैं। बाकी हसन अहमद अभी फ़िलहाल के लिए इस जो है ड्रीम इलेवन में नहीं है, या फिर आप कह लें कि कोई भी fantasy ऐप में नहीं है। बाकी इनमें से देखिए रिजवान मोहम्मद I think कि इनमें से जो भी प्लेयर्स है और इनके अगर स्टेट्स अभी नहीं है, अगर मिलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम में पोस्ट कर दूंगा। बाकी शहबाज मसूद तो खेल ही रहे हैं, ओपनिंग कर रहे हैं, ये आप दो टी टेन मैचेस में देख ही चुके हैं। अब हम बात करेंगे इनके अगेंस्ट जो खेलेगी fresh tropical के टीम, तीन मैचेस खेल चुकी है, तीन में से दो मैचेस जीती है, एक मैचेस हार करे। जैन रग्बी इनके तरफ से ओपन कर रहे हैं, प्लस डेथ में ओवर में गेंदबाजी कर रहे हैं, एक सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन निकल के आ रहे हैं। उस्मान जावेद दो सारे मैचेस में ओपन किए हैं, बट अभी तक उतना कुछ खास किए नहीं है। असीम अली दो मैचेस में वन डाउन आए हैं और एक मैच में नंबर पाँच पर आए थे। दो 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 ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेट ले रहे हैं, बल्लेबाजी कर रहे हैं, सीबीसी के एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। जावेद महास जब भी इनको नंबर तीन चार पे बल्लेबाजी करवाया है कुछ खास नहीं किया, बट जहां इनको थोड़ा सा नीचे भेजा गया फिनिशिंग रोल में तो इन्होंने बाईस कर दिए बारह ही गेंदों में, तो ठीक ठाक प्लेयर है बट नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं। इरफान शेख देखिए पहले दो मैचेस में नंबर चार पाँच पे विकेट कीपिंग पर बल्लेबाजी कर रहे थे, बट लास्ट मैच में जो है इनको नंबर आठ नौ नंबर तक भी बल्लेबाजी इनकी नहीं है, इस कारण से मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। वैसे ये इरफान शेख ओपनिंग बल्लेबाज है। हसन हसन जमील मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं, लास्ट मैच में इक्कीस रन की पारी खेली। बिलाल अहमद जो कि ओपनिंग में बल्लेबाजी गेंदबाजी कर रहे हैं, पहला और तीसरा ओवर सारे मैचेस में किए हैं और विकेट भी तीन मैचेस में छः विकेट लेके गए हैं। इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ये बल्लेबाजी भी नंबर सात पे कर रहे हैं। सिकंदर अब्बास कहीं ना कहीं इनको थोड़ा सा प्रमोट अगर कर दिया जाए तो हैरान नहीं होना, ये अच्छे खासे बल्लेबाजी ऑलराउंडर प्लेयर हैं, बट इनसे बल्लेबाजी बहुत नीचे करवाई जा रही है, बट गेंदबाजी शानदार कर रहे हैं, तो इनको भी लेना इंपॉर्टेंट रहेगा। शोएब मलिक को देखिए पार्ट टाइम यूज किया जा रहा है, अगर किसी बॉलर्स मेन बॉलर का ओवर ख़राब हो जाता है तो इनको बॉलिंग करवा दिया जाएगा, या तो फिर वन साइडेड ये मैच जीत रहे हैं ये वाली टीम, इस केस में शोएब मलिक को बॉलिंग करवाया जाएगा, अन्यथा नहीं करवाया जाएगा। उतने कुछ खास एक्शन भी नहीं है इनके बॉलिंग के, इसलिए मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूँ। नक्श राजा जो कि अभी तक सिर्फ फील्डिंग करते हुए नजर आया। जाहिद चीमा जो कि दो तीन मैचेस में पाँच विकेट निकाले हैं, एक ओवर डेथ में और एक ओवर जो है पावर प्ले के अंदर करते हैं। अच्छे बॉलर है, बिल्कुल आपको टीम में ट्राई करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। अब आप यहाँ से इनके फुल स्टेट देख सकते हैं, प्लस रिटर्न फॉर्म भी देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहे रिसेंट फॉर्म देखना बहुत ज़रूरी है। आमिर शरीफ अगर खेलते हैं तो बिल्कुल आपके टीम में डायरेक्टली आ जाने चाहिए और सीबीसी भी हो जाने चाहिए। बिलाल हुसैन अगर खेलते भी तो जैद नकवी के साथ अगर खेल रहे हैं तो इस केस में इनका बल्लेबाजी जो क्रम होगा वो नंबर छः सात पर रहेगा। अगर जैद नकवी के एब्सेंस में खेल रहे हैं तो ये डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। इरफान शेख बाकी जिस भी प्लेयर का देखना चाहते हैं, उस्मान जावेद का देखेंगे तो टी टेन के अंदर ओपनिंग करते हुए छियासठ रन की पारी है और अभी फ़िलहाल ओपनिंग कर रहे हैं। तो देखिए अगर ये खिलाड़ी अगर चल जाए तो अच्छा कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा क्योंकि खिलाड़ी के अंदर वो क्षमता है रन बनाने की, एक हाफ सेंचुरी है। बाकी रिसेंट टाइम में फॉर्म ख़राब ही रहा है। बाकी जो भी प्लेयर्स है आप इन लोगों के पूरे फुल स्टेट्स दे दिए गए हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहे रिसेंट फॉर्म से लेके जो है फुल स्टेट्स जितने अभी तक अपने करियर में टी टेन खेले हैं सारे प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पे अवेलेबल है। जिस भी प्लेयर का देखना चाहते हैं बिल्कुल देख सकते हैं। जिस प्लेयर का स्टेट्स नहीं अगर मुझे मिलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। चलते हैं अब अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करेंगे।
विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने मोहम्मद उमेर को लिया हूँ क्योंकि ये आपको वन डाउन बल्लेबाजी दे रहे हैं, इस कारण से आईसेक का कोई कंफर्म नहीं कितने वो वो इसमें आएंगे। हसरत अहमद अगर खेलते तो थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं क्योंकि ये थोड़ी सी अगर विकेट कीपिंग नहीं करते तो बल्लेबाज गेंदबाजी करने की वो ये थोड़ी सी गेंदबाजी कर लेते हैं, मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं। मैं मोहम्मद उमेर के साथ गया हूँ। यहाँ से असद तनवीर को लिया हूँ। एस नवाज अगर खेलते हैं डायरेक्टली हमारे टीम में आ जाएंगे। इनके अलावा असद तनवीर के अलावा यहाँ पे अगर कोई अगर प्लेयर खेलते हैं तो बिलाल हुसैन पे आपको ध्यान देना है और यहाँ से आई मोहम्मद पे थोड़ा ध्यान दे सकते हैं। एस मासूद ओपनिंग आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा। खिलाड़ी दोनों मैचेस में 200 के स्ट्राइक लगभग डेढ़ दो सौ के स्ट्राइक से खेले बट लंबी पारी नहीं खेल पाए हैं, ध्यान रखिएगा, गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। बाकी यहाँ से आर तनवीर अगर पहले बल्लेबाजी आए और आर तनवीर खेले तभी आप ध्यान देना, बहुत बड़े हार्ड हिटर है, आपको 15-16 गेंदों में ही 30-40 रन बनाते हुए दिख जाएंगे। मैं अभी के लिए असद तनवीर के साथ गया हूँ, एक ही बैट्समैन के साथ। मैं आपको बता दूँ एफ नज़ीर और ए शरीफ दोनों अगर खेलते हैं तो दोनों हमारे टीम में रहेंगे और दोनों हमारे फर्स्ट चॉइस रहेंगे सीबीसी के। अभी नहीं खेल रहे, इस कारण से मैं वसीम अहमद और असीम अली को लेके जा रहा हूँ। शोएब मलिक गेम चेंजर रहेंगे और किसी की ओवर की कटती है तब इनको एक आधी ओवर मिल जाएगा, उसी में एक आधी ओवर लेके जाए, इसलिए गेम चेंजर में रहेंगे। जेड नकवी हमारी टीम में रहने वाले हैं। इनके अलावा मैं यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से और किसी भी प्लेयर्स पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूँ। बाकी मैं यहाँ पे तीन ऑलराउंडर के साथ यहाँ पे गया हूँ। बाकी देखिए इस मैच में रुखसार अहमद को मैं फिर से बैक कर रहा हूँ क्योंकि ये अच्छा जब भी विकेट लेते हैं तीन चार विकेट लेते हैं। अब देखिए पहले जिसकी गेंदबाजी आएगी मैं उनके सारे बॉलर न लूँगा। इस केस में अगर देखिए अभी के लिए मैं हसन अली को नहीं लिया हूँ, बट मेरे फाइनल टीम में 80% चांस है कि हसन अली रहेंगे, इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। मैं हो सकता है कि जाहिद चीमा जैसे बड़े प्लेयर पर रिस्क ले सकता हूँ। यहाँ पे सारा गेम जो है बॉलर के ऊपर ही है। बाकी यहाँ से देखिए ये थोड़ी सी मेरा जो है लास्ट टाइम कॉल रहेगी कि मुझे जाहिद चीमा को लेना है या एस एच अली को लेना है। यहाँ से मैंने एस अब्बास को बिल्कुल हमारे टीम में रहेंगे, गुलाम फरीद रहेंगे, बिलाल हमीद रहेंगे और सुजेंद्र सिंह रहेंगे, ये हमारी टीम में रहेंगे। बाकी ये वाला जो कॉल है जाहिद चीमा और हसन अली, ये आपको लेना है। मैं हसन अली के साथ जाऊँगा क्योंकि इनका एक्सपीरियंस बोलता है, ये ECL जैसे बड़े टूर्नामेंट में खेल चुके हैं। बाकी पहले गेंदबाजी आती है तो जाहिद चीमा को लेना पड़ेगा उस केस में। अब देखते हैं कि क्या रहती है टॉस और लाइनअप, उस हिसाब से हम अपनी टीम क्रिएट करेंगे। बाकी अभी के लिए अपनी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बनी है। अब बात कर ले इनमें सीबीसी की, तो सीबीसी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन कैप्टनसी के लिए जेड नकवी है, वीसी अपनी ए अली जा रही है इस मैच में। बाकी मैं बता दूं कि आपके लिए वीसी के लिए ऑप्शन और एक है वसीम अहमद, जो कि नंबर चार से लेकर छः पे बल्लेबाजी करेंगे, प्लस एक ओवर डेथ में एक ओवर पावर प्ले के अंदर देंगे। इनके अलावा जीएल की सीबीसी की बात कर ले तो असद तनवीर एक अच्छे ऑप्शन है, रुखसार अहमद एक अच्छे ऑप्शन है, बिलाल हमीद भी एक अच्छे ऑप्शन है, गुलाम फरीद। ये जो कुछ ऑप्शन है आप इन लोगों को जो है जीएल में ट्राई करेंगे। रुखसार अहमद, बिलाल हमीद, गुलाम फरीद, यहाँ से अगर आप ले लो तो सिकंदर अब्बास भी। तो बॉलर पे आपको थोड़ा सा सीबीसी भी जीएल में ट्राई करना है क्योंकि इस मैच में ज़्यादा ऑलराउंडर जो है एक ही एक ऑलराउंडर है जो कि अच्छे दिख रहा है, जेड नकवी। इनके अलावा असीम अली, वसीम अहमद भी है तो थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो अभी के लिए ये हमारी टीम है। बाकी जो भी फाइनल टीमें होगी वो आएगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा।
उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया। कुछ हेल्प हुई तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.